दोस्तों, Ganesh chaturthi एक हिंदू त्यौहार है जिसका धर्म में अत्यधिक महत्व है। ये त्यौहार हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार मनाया जाता है, जिसमें कहा गया है कि Ganesh chaturthi भगवान ganesh का जन्मदिन है। हिंदू भगवान ganesh को सभी बाधाओं को दूर करने वाला मानते हैं। लोगों का मानना है कि भगवान ganesh हर साल समृद्धि और सफलता लेकर आते हैं। ऐसे में आप सभी को Ganesh chaturthi की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, Ganesh chaturthi पर हिंदू भगवान ganesh जी की पूजा की जाती है। कई प्रमुख जगहों पर भगवान ganesh की बड़ी प्रतिमा भी स्थापित की जाती है। इस प्रतिमा का नौ दिनों तक पूजन किया जाता है। बड़ी संख्या में आसपास के लोग दर्शन करने पहुंचते हैं। नौ दिन बाद गानों और बाजों के साथ ganesh प्रतिमा को किसी तालाब, महासागर इत्यादि जल में विसर्जित किया जाता है। ganesh जी को लंबोदर के नाम से भी जाना जाता है। इसी तरह की महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल smridhi को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियोस की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। शिव पुराण में भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मंगल मूर्ति ganesh जी की अवतरण तिथि बताया गया है, जबकि ganesh पुराण के मत से ये गणेशावतार भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को हुआ था। Ganesh chaturthi, जिसे विनायक चतुर्थी और गणेश चौथ के नाम से भी जाना जाता है, इस पर्व को भक्त बेहद धूमधाम और हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। ये ज्ञान, सौभाग्य और समृद्धि के देवता भगवान ganesh के जन्म का प्रतीक है। ये त्योहार हर साल भाद्रपद माह में मनाया जाता है, जो दस दिनों तक चलता है। वहीं इसका समापन ganesh मूर्ति विसर्जन के साथ होगा। तो इसकी शुरुआत से पहले संपूर्ण जानकारी जान लेते हैं। पंचांग को देखते हुए Ganesh chaturthi का समापन सत्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस दिन मंगलवार को अनंत चतुर्दशी के दिन होगा। वहीं इसी दिन ganesh जी का विसर्जन किया जाएगा। ऐसा मान्यता है कि जो लोग इस व्रत का पालन करते हैं उन्हें भगवान ganesh का पूर्ण आशीर्वाद प्राप्त होता है, साथ ही उनके परिवार में खुशहाली आती है। Ganesh chaturthi का उत्सव हर साल भाद्रपद महाशुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। भगवान ganesh के जन्मोत्सव को Ganesh chaturthi के रूप में जाना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भाद्रपद माह में शुक्ल पक्ष के दौरान भगवान ganesh का जन्म हुआ था। Ganesh chaturthi का उत्सव पूरे दस दिनों तक चलता है और इसका समापन अनंत चतुर्दशी के दिन होता है। गणपति बप्पा के स्वागत के लिए घर से लेकर मंदिर और पंडाल तक में खास सजावट की जाती है। Ganesh chaturthi पूरे देश में धूमधाम के साथ मनाई जाती है, लेकिन महाराष्ट्र में गणेश उत्सव का खास रौनक दिखाई देती है। पूरे दस दिन मुंबई गणपति जी की भक्ति के रंगों में रंगा नजर आता है। तो आइए जानते हैं कि इस साल Ganesh chaturthi किस दिन से शुरू हो रहा है और मूर्ति स्थापना के लिए शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। आइए जानते हैं सब कुछ आज की इस वीडियो में, इसीलिए वीडियो के आखिर तक बने रहिएगा हमारे साथ और इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ऐसे में दोस्तों सबसे पहले आइए जान लेते हैं Ganesh chaturthi की पूजा विधि के बारे में। दोस्तों, भगवान ganesh की Ganesh chaturthi के दिन सोलह उपचारों से वैदिक मंत्रों के जापों के साथ पूजा की जाती है। भगवान की सोलह उपचारों से की जाने वाली पूजा को षोडशोपचार पूजा कहते हैं। गणेश चतुर्थी की पूजा को विनायक चतुर्थी पूजा के नाम से भी जाना जाता है। भगवान गणेश को प्रातःकाल, मध्याह्न और सायाह्न में से किसी भी समय पूजा जा सकता है, परंतु गणेश चतुर्थी के दिन मध्याह्न का समय गणेश पूजा के लिए सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। मध्याह्न के दौरान गणेश पूजा का समय गणेश चतुर्थी पूजा मुहूर्त कहलाता है। गणेश पूजा के समय किए जाने वाले संपूर्ण उपचारों को नीचे सम्मिलित किया गया है। इन उपचारों में षोडशोपचार पूजा के सभी सोलह उपचार भी शामिल हैं। दीप प्रज्वलन और संकल्प पूजा प्रारंभ होने से पूर्व किए जाते हैं, अतः दीप प्रज्वलन और संकल्प षोडशोपचार पूजा के सोलह उपचारों में सम्मिलित नहीं होते हैं। यदि भगवान गणपति आपके घर में अथवा पूजा स्थान में पहले से ही प्राण प्रतिष्ठित हैं तो षोडशोपचार पूजा में सम्मिलित आवाहन और प्रतिष्ठापन के उपचारों को त्याग देना चाहिए। आवाहन और प्राण प्रतिष्ठा नवीन गणपति मूर्ति की ही की जाती है। ये भी उल्लेखनीय है कि घर अथवा पूजा स्थान में प्रतिष्ठित मूर्तियों का पूजा के पश्चात विसर्जन के स्थान पर उत्थापन किया जाता है। गणेश चतुर्थी पूजा के दौरान भक्त लोग भगवान गणपति की षोडशोपचार पूजा में एक विशंति गणेश नाम पूजा और गणेश अडग पूजा को भी सम्मिलित कर लेते हैं। गणेश चौथ का व्रत सूर्योदय से सूर्यास्त तक होता है। चंद्रमा के दर्शन करने के बाद ही इस व्रत को तोड़ा जाता है। इस दिन भगवान श्री गणेश के लिए व्रत किया जाता है। इसे संकष्टी चौथ के नाम से भी जाना जाता है। महीने में दो बार चतुर्थी का व्रत होता है। भगवान गणेश के भक्त इस दिन व्रत रखते हैं और चंद्रमा का दर्शन करने के बाद व्रत तोड़ते हैं। व्रत रखने वाले भक्त फलों का सेवन करने के अलावा साबूदाने की खिचड़ी, मूंगफली और आलू भी खा सकते हैं। गणेश जी का व्रत रखने के दौरान इन नियमों का पालन जरूर करें। गणेश चौथ का दिन गणेश भगवान को समर्पित होता है और इस दिन गणेश जी की पूजा करने पर सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं और कष्ट भी दूर हो जाते हैं। वैसे तो गणेश चतुर्थी का व्रत हर माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को आता है, लेकिन साल में माघ, श्रावण, मार्गशीर्ष और भाद्रपद के महीने में आने वाली श्री गणेश चतुर्थी व्रत का खास महत्व है। इस दिन गणपति के एकदंत रूप की पूजा की जाती है। भादो महीने की इस चतुर्थी को व्रत रखने से सब तरह के संकटों से छुटकारा मिलता है और आपकी इच्छा पूरी होती है। संतान सुख पाने और लंबी आयु के लिए माताओं को ये व्रत जरूर रखना चाहिए। इसी के साथ आइए गणेश चतुर्थी की व्रत कथा के बारे में भी जान लेते हैं। दोस्तों, पौराणिक कथा के अनुसार भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के विवाह के समय की बात है। विवाह की तैयारियां की जा रही थी। सभी देवी देवताओं, गंधर्वों और ऋषि मुनियों को विवाह के लिए निमंत्रण दिया जा रहा था, लेकिन गणेश जी को इस विवाह के लिए आमंत्रित नहीं किया गया। विष्णु जी की बारात के समय सभी देवी देवताओं ने देखा कि भगवान गणपति बारात में कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं। सबने जानना चाहा कि गणपति को विवाह का बुलावा नहीं दिया गया या वो अपनी मर्जी से नहीं आए। देवताओं ने भगवान विष्णु से गणेश जी की अनुपस्थिति का कारण पूछा। भगवान विष्णु ने उत्तर दिया, भगवान शिव को न्योता दिया गया है, गणेश उनके साथ आना चाहे तो आ सकते हैं। साथ ही ये भी कहा गया है कि गणेश बहुत अधिक भोजन करते हैं।
ऐसे में किसी और के घर ले जाकर हम उनको पेट भर भोजन कैसे करवाएंगे। उनकी ये बात सुनकर एक देवता ने ये सुझाव दिया कि गणपति को बुला लेते हैं, लेकिन उनको विष्णु लोक की रक्षा में यहीं छोड़कर चले जाएंगे। इससे ना बुलाने की चिंता भी खत्म हो जाएगी और उनके खाने की चिंता भी खत्म हो जाएगी। सबको ये उपाय पसंद आया। गणेश सभी देवताओं के कहने पर वहां रुक गए, लेकिन वो क्रोधित थे। तभी देव ऋषि नारद वहां आए और उनसे बारात में ना चलने का कारण पूछा। गणेश ने कारण बताया, साथ ही ये भी बताया कि वो भगवान विष्णु से गुस्सा हैं। देव ऋषि ने गणेश जी को कहा कि बारात के आगे अपने चूहों की सेना को भेजकर रास्ता खुदवा दो, तब सबको आपकी अहमियत समझ आएगी। चूहों की सेना ने गणपति की आज्ञा पाकर आगे से ज़मीन खोखली कर दी। भगवान विष्णु का रथ वहीं ज़मीन में धंस गया। बहुत कोशिश करने पर भी कोई भी देवता उस रथ को गड्ढे से ना निकाल सके। देव ऋषि ने देवताओं से कहा कि विघ्नहर्ता गणेश को क्रोधित करने के कारण ऐसा हुआ है, इसीलिए अब उन्हें मनाना चाहिए। सभी देवता गणेश के पास पहुंचे और उनका पूजन किया। इसके बाद रथ गड्ढे से निकला, लेकिन उसके पहिए टूट गए थे। फिर से देवता सोच में पड़ गए कि अब क्या करें। तभी पास के खेत से खाती को बुलाया गया। खाती ने गणेश जी की वंदना कर पहिया ठीक कर दिया, जिसके बाद सभी देवी देवताओं को विघ्नहर्ता गणेश को सर्वप्रथम पूजने का महत्व समझ में आया। उसके बाद विवाह विघ्नों के बिना संपूर्ण हुआ था। इसी के साथ गणेश चौथ के व्रत की अगर हम बात करें तो ये सुबह से रात तक का होता है। गणेश चौथ का व्रत सूर्योदय से सूर्यास्त तक होता है। भगवान गणेश की पूजा कर उन्हें तिल गुड़ का भोग लगाना चाहिए, इससे आपको शुभ फल मिलेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और किसी भी तरह का प्रश्न है आप कमेंट्स में ज़रूर पूछें, हम आपके प्रश्नों का उत्तर ज़रूर देंगे। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। धन्यवाद।